Hello everyone and welcome back to your own income tax class. आज की क्लास में बस बचे कुचे बहुत ही लिमिटेड बात और करनी है आपसे। लास्ट क्लास में ही मैंने बोल दिया था कि we are on the verge of completion of this chapter basic concepts. जो नेक्स्ट हेडिंग है वो है maximum marginal rate of tax. Maximum word तो बहुत क्लियर है, मतलब highest. What is marginal rate of tax? Marginal rate of tax का मतलब होता है कि अगर एक रुपए की भी इनकम बढ़ेगी तो आपका टैक्स कितने रुपए से बढ़ेगा। अब अगर maximum marginal rate of tax means marginally how much your tax is going to increase on every one rupee of increase in income. अच्छा, अब इसके आगे वर्ड लगाया अगर maximum, maximum marginal rate of tax, तो क्या मतलब हो गया कि ज्यादा से ज्यादा एक रुपए की इनकम पे कितना टैक्स हो सकता है अगर एक रुपए और कमा लिए। तो पता है सबसे ज्यादा टैक्स कौन देगा? एक रुपए भी अब और कमा लिया तो वो जो पांच करोड़ के ऊपर कमा रहा है, क्योंकि पांच करोड़ के ऊपर कमाने वाले का जो टैक्स है वो सबसे हाईएस्ट है। ठीक है, तो maximum marginal rate of tax कैसे निकलता है, आइए देखते हैं। Maximum marginal rate of tax, maximum marginal rate to mean the rate of income tax including surcharge on the income tax if any applicable in relation to highest slab of income as specified in the Finance Act of the relevant year. देखिए हाईएस्ट स्लैब ऑफ इनकम पे ही देखना ही होगा, क्योंकि यहाँ पे दो चीजें हैं, मैक्सिमम और दूसरा है marginal rate of tax. Marginal rate of tax का मतलब होता है कि एक रुपए की इनकम पे कितना टैक्स बढ़ेगा और ये हाईएस्ट कितना हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा कितना हो सकता है। तो ऑब्वियसली ज्यादा से ज्यादा कितना हो सकता है, जब एकदम आप हाईएस्ट स्लैब में फॉल करते हो तब एक रुपए भी इनकम बढ़ी तो सबसे ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा। ठीक है, आइए निकालते हैं what is maximum marginal rate of tax. Maximum marginal rate of tax percentage में ही इसको निकालना होता है। ठीक है, जैसे एवरेज रेट ऑफ टैक्स आपने लास्ट क्लास में निकाला था परसेंटेज फॉर्म में, तो सौ रुपए पे जब भी हम कुछ निकालते हैं तो वो परसेंटेज में ही निकल जाता है, बहुत अच्छा रहता है, है कि नहीं। सौ रुपए पे निकाल लेते हैं। अगर मेरी सौ रुपए की इनकम है तो मेरा टैक्स मैक्सिमम कितना बनेगा, हम तीस परसेंट वाले, अगर पांच करोड़ से ऊपर इनकम कमा रहे होंगे तीस परसेंट वाले स्लैब में फॉल करेंगे, तीस रुपए मेरा टैक्स बन जाएगा। प्लस इस पे सरचार्ज कितना आएगा, सरचार्ज उस पर आता है सैंतीस परसेंट का। हाईएस्ट के हिसाब से बात करनी है सब चीज। ठीक है, टैक्स थर्टी परसेंट के रेट से, सरचार्ज सैंतीस परसेंट के रेट से निकालेंगे, तीस रुपए का सैंतीस परसेंट, तीस into thirty seven percent, eleven point one zero, ये हो गया forty one point one zero. इसके ऊपर सेस लगेगा health and education cess at the rate of चार परसेंट, तो forty one point one into four percent, 1.644, तो ये हो गया 42.744। तो maximum marginal rate of tax is how much? 42.744%। एक रुपए पे अगर बात की जाए तो 42 पैसा, 0.42 इतना टैक्स बनेगा। Maximum marginal rate of tax is 42.744%। हद है भाई, हमारी सरकार 43% मोटा मोटी राउंडेड ऑफ कर दिया जाए, 43% का टैक्स लेती है। जो लोग ज्यादा कमा रहे हैं 43% टैक्स दे रहे हैं, 100 रुपए में 43 रुपए सरकार का, ठीक है। यानी अगर हम एक तरीके से बात करें तो साल के 12 महीने अगर हम काम करते हैं तो 5 महीने सरकार के लिए काम करते हैं, ठीक है। 12 महीने का 43% निकाल लो, 12 महीना इंटू 43%, क्योंकि 43% तो सरकार का है, 5 महीना हम सरकार के लिए काम करते हैं, 12 महीने से 5 महीना सरकार के लिए, 7 महीने में अपने लिए, ठीक है। So <laughs> this is the position. आइए अगली हेडिंग देखते हैं, difference between tax planning, tax avoidance, tax evasion and tax management. ये एक चार वर्ड है ना जो बच्चों को बहुत कंफ्यूज करता है। Tax planning क्या होती है, अवॉइडेंस क्या होता है, इवेजन क्या होता है, मैनेजमेंट क्या होता है। तो एक लाइन में बहुत अच्छे से इन बातों को समझिए। देखिए जब हम difference between की बात करते हैं ना तो शब्दों को पकड़ पकड़ के खेला जाता है, ये भी डिफरेंस है, ये भी डिफरेंस है, ठीक है। Try to understand the real context कि what do you mean by tax planning. देखिए tax planning का मतलब होता है कि आप अपना टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करते समय बहुत अच्छे से लॉ को कंप्लाई कर रहे हैं, एक एक प्रोविजन का फायदा ले रहे हैं जो सरकार खुद दे रही है, राइट। कि आपको रिबेट मिलता है तो आप रिबेट क्लेम कर रहे हैं, आपको चैप्टर सिक्स ए में बड़े सारे डिडक्शन मिलते हैं कि अगर आप ये चीज इन्वेस्ट किए हो तो ये डिडक्शन ले लो, ये किए हो तो ये डिडक्शन ले लो। तो जब आप सभी एग्जेम्पशंस को, डिडक्शंस को, रिबेट को, रिलीफ को प्रॉपरली क्लेम करते हैं, अच्छे से करते हैं, ठीक है। क्या ऐसा भी हो सकता है कि कुछ लोग एलिजिबल हों लेकिन उनको जानकारी ना हो, इसकी वजह से उनका बेनिफिट रह जाता हो क्लेम करने को? बिल्कुल पॉसिबल है कि income tax में सिंस मुझे आइडिया ही नहीं था कि मैं आ, ये बेनिफिट क्लेम कर सकता हूं, इसलिए मैंने क्लेम नहीं किया। तो इसे कहते हैं गलत tax planning. Tax planning का मतलब होता है प्रॉपरली आप अपने सारे बेनिफिट जो income tax खुद आपको दे रहा है उसे क्लेम कीजिए, ठीक है। Now what is tax avoidance? Tax avoidance का मतलब होता है कि टैक्स में जो लूप होल्स हैं, गड़बड़ियां हैं, उसका फायदा उठाना। हमें समझ में आ रहा है सरकार ये चाहती नहीं है, लेकिन शब्दों से हम फायदा उठा सकते हैं। तो बीच बीच में हम आपको, अभी तो आप इतने समझदार नहीं हुए हो, आगे चल के दिखाएंगे कि देखिए लोगों ने इस तरीके से लूप होल का फायदा उठाया, income tax में लाइन ये लिखी हुई थी, फिर सरकार को ये बदलनी पड़ी। जैसे इंडिया की डेफिनेशन देखिए, इंडिया की डेफिनेशन लिखी हुई थी, इंडिया की धरती। क्या सरकार इंडिया की धरती, अब इंडिया में ही तो वो बिजनेस कर रहा था, ट्रांसपोंडर लगाया है पूरे एक इंडिया के जितने भी टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं, जियो, एयरटेल, वोडाफोन, सबसे पैसे कमा रहा है और टैक्स नहीं दे रहा है। तो ये तो शब्दों का ही फायदा उठाया ना, उसने पकड़ लिया ये बात कि इंडिया का मतलब इंडिया की धरती है। ये हम किसकी बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? मोटोरोला कंपनी की, जिसकी वजह से इंडिया की डेफिनेशन चेंज हुई थी, मैंने आपको बताया था। तो जब आप किसी शब्दों का फायदा उठाने लग जाते हैं, लूप होल का फायदा, वो गलती से वो है, इंटेंशन वो नहीं है सरकार का, लेकिन उस शब्दों का जब आप फायदा उठा के, ठीक है, लेकिन देखिए कोई इलीगल काम नहीं कर रहे हैं, आप शब्दों का फायदा उठा रहे हैं तो भाई लॉ में यही लिखा हुआ है, आप लॉ का, लॉ में जो लिखा हुआ है आप वही कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन एथिकली वो सही नहीं था, मोरल वाइज वो सही नहीं था, ठीक है। तो ऐसी चीजों को कहा जाता है tax avoidance. हम टैक्स हटाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन कुछ इलीगल नहीं कर रहे हैं, गैर कानूनी काम नहीं कर रहे हैं, कानून में लिखा है उसका फायदा उठा रहे हैं। Now third is tax evasion. Tax evasion का मतलब होता है लॉ में कुछ और लिखा हुआ है, चोरी कर रहे हैं, एकदम खड़े खड़े चोरी कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, it's called tax evasion, ठीक है। आप फ्रॉड कर रहे हो, लॉ में वो चीज नहीं लिखी हुई है, आप कर रहे हो in order to avoid your tax liability. Tax management क्या है? ये इन तीनों चीजों से अलग है। Tax management का मतलब होता है वो प्रोसीजर जिससे आप टैक्स को कंप्लाई करते हैं, ठीक है। हर कंपनी में एक टैक्स का डिपार्टमेंट होता है, वो टैक्स की कंप्लायंसेस करता है, जो जो काम करता है टैक्स के लिए, that is called tax management. Tax के लिए काम करना, टैक्स के लिए जो भी प्रोसीजर है वो अप्लाई करना is called tax management. मैं फिर से रिपीट करता हूँ, tax planning का मतलब क्या होता है? Income tax जितने आपको फायदे दे रहा है वो फायदे ठीक से अवेल कर लेना, कुछ छूट ना जाए आपसे, is called tax planning, ठीक है। दूसरा है tax avoidance. Tax avoidance का मतलब है कि अपने दिमाग की बत्ती को जला रहे हैं और एक एक शब्दों का निचोड़ निकाल रहे हैं, कहीं एक गलती पकड़ में आ गई कि टैक्स के लॉ की फ्रेमिंग में ही गलती है, तो उस पर अब हम आनंद उठा रहे हैं, ठीक है। कुछ लूप होल पकड़ लिया, कुछ गड़बड़ी पकड़ ली सरकार की, ठीक है, कि ये शब्दों में खेल गए हम, ये शब्द का मतलब तो ये होता है इसलिए मेरे ऊपर टैक्स नहीं लगेगा, that is called loop hole से प्ले करना is called tax avoidance. Tax evasion fully illegal चीज है, गलत कर रहे हैं हम, ठीक है, कानून में एक्स लिखा है हम वाई कर रहे हैं टैक्स बचाने के लिए, is called tax evasion. Tax management का मतलब हो गया टैक्स की कंप्लायंसेस की प्रोसीजर को अप्लाई करना, ठीक है। तो ये एक थ्योरेटिकल है, ये वर्ड समझना आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट था। आ, जैसे यहाँ पे मैंने बताया taking full advantage of exemption, deduction, rebate, relief is tax planning. Avoidance क्या है? लीगली, लीगली, लीगल, इलीगल काम नहीं कर रहे, legally take advantage of loopholes in the act. Act में कुछ गड़बड़ी पा गए आप आनंद उठाओ भैया, ठीक है।
तीसरा क्या है, इलीगल वे। ये तो हम सीधे सीधे गलत करते हैं, जैसे अपनी सेल को गिरा देना, ये सब सिखाया था आपको, सेल को गिरा दे रहे हैं, अपना एक्सपेंसेस एडिट कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं, मतलब पूरा अपना बुक्स ऑफ अकाउंट्स के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं ताकि मेरी टैक्स लाइबिलिटी कम आ जाए। और ये प्रोसीजर टू कंप्लाई, कैसे प्रोसीजर क्या है, कैसे कैसे हम जो भी हम काम करते हैं in order to comply with tax law is called tax management. ठीक है, कुल मिला के बात की जाए तो ये मॉरली सही है, इज मॉरली करेक्ट। ये, ये लीगली तो सही है, देखिए ये मॉरली करेक्ट है, ठीक है, ये हम कहेंगे मॉरली इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट है, लीगली करेक्ट है, लीगली भाई लीगली तो करेक्ट है, लेकिन अपनी अंतरात्मा से पूछो गलत कर रहे हो कि नहीं, ठीक है, ये वो चीज हो गया। tax evasion अवॉइडेंस जो है, tax avoidance जो है, ये लॉफुली तो सही है, लेकिन अपने जमीर से पूछोगे, अंदर आत्मा से पूछोगे तो आपको लगेगा नहीं गड़बड़ कर रहे हैं। देखो सरकार ये चाहती नहीं थी, अब शब्दों से हम खेल रहे हैं झूठ का, ठीक है, ये इलीगल है पूरी तरीके से, ये लीगली इनकरेक्ट है, लीगली इनकरेक्ट है। तो देखिए हम कैसे अंतर बताएं, ये मॉरली करेक्ट, ये मॉरली इनकरेक्ट लेकिन लीगली करेक्ट, ये लीगली भी इनकरेक्ट, ठीक है। इसका इन सबसे कुछ देना देना नहीं है, लीगली इलीगली करेक्ट इनकरेक्ट, ये तो भाई प्रोसीजर है, स्टेप्स है, ठीक है। दिस इज इंप्लीमेंटेशन और एग्जीक्यूशन ऑफ टैक्सेशन डिपार्टमेंट। देखिए ऑब्जेक्ट इसका क्या है कि हम अपनी टैक्स लाइबिलिटी को रिड्यूस करें by applying script. Applying script मतलब कानून में जो लिखा हुआ है, स्क्रिप्ट का मतलब what ever is written in कानून, ठीक है। और मॉरल, मॉरली भी वो सही है कि नहीं उसको अप्लाई कर रहे हैं। यहां हम स्क्रिप्ट को अप्लाई कर रहे हैं, बस अप्लाइंग स्क्रिप्ट, कानून में ये सब लिखा है, बस हम नहीं जानते, ठीक है। और यहां तो हम स्क्रिप्ट को भी अप्लाई नहीं कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, अनफेयर मीन्स अडॉप्ट कर रहे हैं। अब देखिए, अब डिफरेंसेस आप अपने से भी क्रिएट कर सकते हैं, आपको मोटा मोटी बात समझ में आ गई है। देखिए अगर आप tax planning करेंगे ना, सही से चलेंगे एकदम, तो ये लॉन्ग टर्म में आपको बेनिफिट देगा, कभी भी आपका केस वेस नहीं लगेगा, कभी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी फ्यूचर में, ठीक है। देखिए इसमें शॉर्ट रन में बेनिफिट है, लॉन्ग टर्म में कोई बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि अगर सरकार आप लूप होल पकड़ रहे हो तो सरकार भी फटाफट प्लग करती रहती है ना उन लूप होल्स को, उनको भी पता चलता रहता है अच्छा लोग यहाँ फायदा उठा रहे हैं, तुरंत वो कानून बदल देती है सरकार, तो बहुत लॉन्ग टर्म फायदा नहीं बना पाओगे, शॉर्ट टर्म भले बना लिए। और अगर रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट ले आई सरकार तो वो, वो भी तुम्हारी बैंड बज गई, ठीक है। हाँ, छोटे मोटे केसेस में रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट नहीं लाया जाता है तो शॉर्ट टर्म पर फायदा कमा लोगे, राइट। गवर्नमेंट अगर कोई कानून बनाते समय कुछ फ्रेमिंग में मिस्टेक हो जाती है तो एक आध बार ही कोई फायदा उठा सकता है, फिर तो गवर्नमेंट चेंज कर देती है ना कानून। अच्छा, यहाँ तो बेनिफिट होगा ही नहीं, बेनिफिट डू नॉट अराइज। ये तो tax evasion आप कर रहे हो, पकड़ाओगे तो गजब की पेनाल्टी वेनाल्टी लगेगी आपके ऊपर, ठीक है।
अच्छा, अब ये डिजायरेबल है, ये अवॉइडेबल है, ये ऑब्जेक्शनेबल है, <laughs> ये एसेंशियल है, ये मोरल इन नेचर है, इमोरल है, इलीगल है, ये सब सब समझ में आ रहा है आपको। देखिए ये टैक्स सेविंग की टेक्निक है, ये टैक्स हेजिंग की टेक्निक है, ठीक है। टैक्स सेविंग माने टैक्स में बचत कर रहे हैं, हेजिंग मतलब एकदम पूरी तरीके से टैक्स को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, खत्म ही करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ये टैक्स कंसीलमेंट है, ये तो आप छिपा रहे हो ना, चोरी का इज कॉल्ड कंसीलमेंट, ये चोरी है, ठीक है। और इसको तो एकदम अलग रखो, ये हम इसके साथ भले ला दिए हैं, लेकिन administration management is something different, ठीक है। सो ठीक है, this was all what I wanted to tell you, um, and with this we have completed with the entire text of this basic concept chapters. Now what we, what we have to do is we have to do some MCQs in the next class and some practical problem. We'll stop here.